नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। भारत में covid-19 के रिकॉर्ड तोड़ मामले हुए दर्ज। भारत में covid-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। अनलॉक वन के प्रावधानों के लागू होने के बाद covid-19 के मामले में बड़ी तेजी से बढ़ोतरी देखी गई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार बीते दिन covid-19 के लगभग सत्रह हजार मामले सामने आए थे, जो कि अब तक चौबीस घंटे में पाए गए मामलों में सबसे ज्यादा है, जिसके बाद भारत में प्रभावितों की कुल संख्या चार लाख बहत्तर हजार हो गई है। वहीं अब तक covid-19 की वजह से चौदह हजार नौ सौ सात लोगों की जान भी जा चुकी है। कोरोना प्रभावित राज्यों की बात करें तो इसमें राजधानी दिल्ली और महाराष्ट्र दोनों का नाम शामिल है। महाराष्ट्र में चौबीस घंटे में चार हजार मामले सामने आए हैं। वहीं राजधानी दिल्ली में भी लगभग चार हजार मामलों की पुष्टि की गई है। वहीं तमिलनाडु में लगभग तीन हजार, तेलंगाना में नौ सौ, उत्तर प्रदेश में छह सौ पचास, गुजरात में छह सौ, आंध्र प्रदेश में पाँच सौ, हरियाणा में पाँच सौ, पश्चिम बंगाल में साढ़े चार सौ मामले सामने आए हैं। PAN Aadhaar लिंक करने और आयकर रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा बढ़ी। सरकार ने एक बार फिर से PAN Aadhaar लिंक करने और आयकर रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा को बढ़ा दिया है। covid-19 की वजह से उत्पन्न हुए माहौल को देखते हुए सरकार ने यह कदम उठाया है। सरकार की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक सरकार ने पैन कार्ड को आधार से लिंक करवाने, वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस के लिए निर्देश के समय में सीमा और कंपनियों के लिए फॉर्म जारी करने का समय सीमा को एक बार फिर से बढ़ा दिया है। जारी किए गए जानकारी के अनुसार आयकर वित्त वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस का निलंबित संशोधित रिटर्न इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस तक दाखिल करने का फैसला सुनाया गया। इससे पहले सरकार ने आयकर में छूट प्राप्त करने के लिए निवेश के अंतिम समय सीमा को तीस जून तक तय कर दी। वहीं अब दूसरी तरफ आयकर रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा पहले ही तीस नवंबर दो हज़ार बीस तक बढ़ाई जा चुकी है, जिसमें छोटे और मध्यम उद्योग के करदाताओं को राहत मिलेगी। लकड़ियों को उतारने वाले वीडियो को देखकर Anand Mahindra ने दी अपनी प्रतिक्रिया। सोशल मीडिया पर जुगाड़ू लोग आए दिन देखने को मिल जाते हैं। इसी क्रम में बीते दिन ऐसा वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से फैल रहा था, जिसमें जीप से लकड़ियों को उतारने के लिए लोगों ने जीप को ही ऊपर उठा दिया। इतना ही नहीं, यह वीडियो महिंद्रा समूह के प्रबंध निदेशक Anand Mahindra ने भी अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया था और बड़ा फनी रिएक्शन देते हुए उन्होंने लिखा कि आज मुझे यह वीडियो दिखा, इट्स क्रेजी. हालांकि उन्होंने आगे कहा है कि जिन लोगों ने ट्रक को पकड़ रखा है यह उनके लिए असुरक्षित है, मगर फिर भी मैं इस बात से अचंभित हूं कि बिना किसी संसाधन के हमारे लोग कैसे मैनेज कर रहे हैं। कुछ ही घंटों में Anand Mahindra द्वारा शेयर की गई यह तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी तेजी से फैलने लगी। एक घंटे में इस वीडियो को साठ हजार से ज्यादा व्यूज मिल गए। बंद के दौरान पचास हजार से तीस लाख तक कारोबार पहुंचाने वाली दीदियों से बात करेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi. यह कहानी है उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले की, जहां कमलापुर गांव की धनधरा स्वयं सहायता समूह की दीदियों ने covid-19 और बंद के बीच जीविका के लिए पचास हजार की पूंजी में तीस लाख तक पहुंचाने का काम किया है, जिसके बारे में प्रधानमंत्री Narendra Modi तक सूचना पहुंचाई गई है। अब छब्बीस जून को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत प्रदेश के कामगारों से वर्चुअल संवाद करेंगे, तो इन महिलाओं की मेहनत और लगन के बारे में भी बातचीत करेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के इस गांव में तीस हजार सालाना के किराए पर इन दीदियों ने जमीन ली थी, जिसमें पैंतीस हजार का प्रबंध जैसे तैसे कर पचास हजार की पूंजी से नर्सरी का काम शुरू किया। आज उनकी नर्सरी में जो पौधे तैयार किए गए हैं उनकी कीमत करीब तीन लाख आंकी गई है। इन सारे पौधों को मनरेगा के तहत खरीदने की योजना बनाई गई है। NCERT ने अगले साल के नए पाठ्यक्रम को बनाने की शुरू की तैयारी। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने बताया कि स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा में पंद्रह साल बाद अब जाकर के बदलाव किया जाएगा और इस नई रूपरेखा का मसौदा दिसंबर तक जारी कर दिया जाएगा। वहीं नए पाठ्यक्रम अगले साल मार्च तक तैयार हो जाने की संभावना जताई गई है। इतना ही नहीं, मंत्रालय ने अपने बयान में यह भी कहा है कि स्कूली शिक्षा के लिए नया पाठ्यक्रम तैयार करने का काम शुरू हो चुका है। NCERT से उम्मीद की जाएगी कि वो नए पाठ्यक्रम के मुताबिक किताबों में जरूरी बदलाव करे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मंत्रालय के राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद को निर्देश देते हुए यह साफ तौर पर कहा गया है कि पाठ्य पुस्तकों में बदलाव करते हुए यह ध्यान रखा जाए कि तथ्यों के अलावा उसमें कुछ और जारी न किया जाए। Google Pay ने अपने ऐप को बताया पूरी तरीके से सुरक्षित। Google Pay ने बीते दिन अपना आधिकारिक बयान जारी करते हुए साफ तौर पर कहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक और भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के दिशा निर्देशों के तहत निर्धारित प्रक्रिया द्वारा उसके प्लेटफॉर्म के माध्यम से किए जा रहे लेन देन पूरी तरीके से सुरक्षित है। दरअसल बीते कुछ दिनों से यह सुनने में आ रहा था कि गूगल पर पैसे ट्रांसफर करते समय आने वाले मुद्दों का नियमों के तहत निवारण नहीं किया जा सकता है क्योंकि यह ऐप अनधिकृत है। वहीं गूगल के प्रवक्ता ने इस बाबत कहा है कि इस प्लेटफॉर्म से पैसे ट्रांसफर करते समय अगर कोई दिक्कत आती है तो उसका समाधान जरूरी नियमों के तहत नहीं किया जा सकता क्योंकि ऐप अनधिकृत है, लेकिन यह गलत है। इसकी सच्चाई को एनपीसीआई की वेबसाइट पर भी वेरीफाई किया जा सकता है। आरबीआई ने इस तरह की कोई बात की सुनवाई नहीं की है। भारत के केवल चार दशमलव एक छह फीसदी मरीजों को ही ventilator की पड़ी जरूरत। भारत में covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं ऐसे में कुछ मामले ऐसे भी आते हैं जिन्हें ventilator की सख्त जरूरत पड़ती है, जो उसके बाद अब स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में संक्रमण के रिकॉर्ड को देखते हुए और भारत में ventilator सपोर्ट की जरूरत को देखते हुए एक रिपोर्ट साझा की गई है, जिसके तहत भारत में केवल चार दशमलव एक छह लोगों को ही ventilator की जरूरत पड़ी है। इतना ही नहीं, लगभग पंद्रह दशमलव तीन चार फीसदी covid-19 मरीजों को आईसीयू में रखने की जरूरत पड़ी थी। वहीं पंद्रह दशमलव आठ नौ फीसदी मरीजों को ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत पड़ी है। इसके साथ ही स्वास्थ्य मंत्रालय ने covid-19 से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में भी हर दिन बढ़ोतरी देने का दावा किया है, जिसके तहत पिछले 24 घंटे में दस हजार चार सौ पंचानवे मरीजों के ठीक होने की खबर सामने आई है। आज ही के दिन उन्नीस सौ तिरासी में विश्व चैंपियन बनी थी टीम India. उन्नीस सौ तिरासी में आज ही के दिन कपिल देव की कप्तानी में टीम India विश्व चैंपियन रही थी। मैच के दौरान कई ऐतिहासिक पल देखने को मिले थे। हालांकि जानकारों की माने तो इस मैच को जीतने के लिए भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने सिर्फ एक साथ एक लाइन में कही थी लेट्स डू इट. वहीं सुनील गावस्कर ने टीम के सीनियर खिलाड़ी होने के नाते यह जरूर कहा था चलो जवानों, जिसके बाद उन्होंने ग्यारह ऐसे जवानों को मैदान में उतारा जिन्होंने इतिहास रच दिया। वर्ल्ड कप जीतकर तस्वीर आज भी हमारे मन में ताज़ा है। वहीं उस मैच के दौरान मोहिंदर अमरनाथ को मैन ऑफ द मैच दिया गया था। उन्होंने छब्बीस रन बनाए थे, साथ ही साथ तीन विकेट भी लिए थे।
कोरोना से छुटकारा पाने के लिए पाकिस्तानी सांसद ने बताया अजब गजब नुस्खा। पाकिस्तानी सांसद ने कोरोना से छुटकारा पाने के लिए अजब गजब नुस्खा बताया है, जिसके तहत जो काम पूरी दुनिया के वैज्ञानिक करने में असमर्थ रहे, वही काम पाकिस्तान के सांसद ने यूं चुटकियों में कर दिया। उनके अनुसार टिड्डियों को खाने से covid-19 का एंटीबॉडी बन सकता है। इसके बाद उनका यह बयान सोशल मीडिया पर काफी तेजी से ट्रेंड कर रहा है। सिर्फ रियाज ही ने नहीं, बल्कि इससे पहले एक और सांसद ने भी covid-19 का इलाज बताते हुए कहा था कि जितना अधिक आप सोते हैं उतना ज्यादा covid-19 भी सोएगा और यह आपको कोई भी परेशानी नहीं पहुंचाएगा। इसलिए जब आप सोते हैं तो यह सोता है और जब हम दुनिया को अलविदा कहते हैं तो यह हमारे साथ चला जाता है। अब आम नागरिकों को मुहैया करवाए जाएंगे चिप वाले ई पासपोर्ट। अब सभी लोगों के पासपोर्ट और ज्यादा सुरक्षित होने वाले हैं। केंद्र सरकार की तरफ से उठाए गए कदम के अनुसार इंडियन सिक्योरिटी प्रेस और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के साथ मिलकर चिप वाले ई पासपोर्ट का निर्माण करवाया गया है। इससे ट्रैवल डॉक्यूमेंट सुरक्षित रहेंगे। कई बार ऐसा देखा जाता है कि पासपोर्ट से जुड़ी गड़बड़ियां सामने आती हैं। पहले भी ऐसे कई मामले सामने आ चुके हैं जहां पर गलत पासपोर्ट बनाने का काम जोर शोर से देखने को मिला है, जिसके बाद अब चिप वाले पासपोर्ट को बनाया गया है, जिसकी जानकारी विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दी है। उन्होंने बताया है कि इस पासपोर्ट के आने के बाद से हम ट्रैवल डॉक्यूमेंट की सुरक्षा और मजबूती से कर पाएंगे। ड्रोन की मदद से टिड्डियों के दल पर काबू करने वाला पहला देश बना भारत। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच टिड्डियों ने भारत को काफी ज्यादा परेशान कर रखा था, जिसके बाद अब भारत ने इससे छुटकारा पाने के लिए ड्रोन के इस्तेमाल की शुरुआत की है, जिसके बाद अब भारत ड्रोन के इस्तेमाल से टिड्डियों पर नजर रखने वाला पहला देश बन गया है। संयुक्त राष्ट्र की संस्थान खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ ने भारत की इस पहल की तारीफ की है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने बताया कि दिसंबर से देश में घुसी टिड्डियों ने किसानों को काफी ज्यादा परेशानी बढ़ा दी है। इसके बाद उनके रोकथाम के लिए और इन पर नजर बनाए रखने के लिए सबसे पहले ड्रोन कैमरे की शुरुआत राजस्थान से की गई है। राजस्थान में इसके सफल परीक्षण के बाद अब देश के छह टिड्डी प्रभावित राज्यों में इसका प्रयोग किया जा रहा है। Manipur में गिरते गिरते बची भाजपा की सरकार। Manipur में भाजपा सरकार पर मंडरा रही परेशानी अब खत्म हो गई है, क्योंकि भाजपा सरकार से नाराज मंत्रियों को मनाने में सफल हो गई है। खबरों की माने तो नाराज होकर बीजेपी की सरकार से मंत्री पद से इस्तीफा देने वाले सहयोगी दल एनसीपी के चारों विधायक को मना लिया गया है। असम के मंत्री हेमंत विश्वास शर्मा की पहल के बाद दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह के आवास पर हुई बैठक के बाद यह मामला सुलझाया गया है। मेघालय के मुख्यमंत्री और नेशनल पीपल्स पार्टी के मुखिया कोनार्ड संगमा और Manipur सरकार के डिप्टी सीएम जय कुमार सिंह के नेतृत्व में पार्टी के प्रतिनिधिमंडल की मीटिंग में जारी नाराजगी दूर कर ली गई है। दो हज़ार इक्कीस में पूरे रफ्तार के साथ अर्थव्यवस्था के वापसी का किया गया दावा। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से सड़कों पर आ गई थी, क्योंकि इसके बढ़ते प्रभाव की वजह से सभी कामकाज पूरी तरीके से बंद पड़े थे और यही कारण है कि साल 2020 की अर्थव्यवस्था में 4.5% की गिरावट आने का अनुमान भी लगाया गया है। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने साफ तौर पर अपने बयान में कहा है कि भले ही 2020 में भारत की अर्थव्यवस्था की हालत खस्ता हाल देखने को मिले, मगर 2021 में देश में फिर से तेजी से अर्थव्यवस्था पटरी पर लौट आएगी और उसका छह दशमलव शून्य प्रतिशत की मजबूती आर्थिक वृद्धि देखने को मिल सकती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने आगे कहा है कि 2020 में वैश्विक वृद्धि दर में 4.5 प्रतिशत की गिरावट आने का अनुमान जताया गया है, जो कि अप्रैल 2020 में आर्थिक परिदृश्य के अनुमान से 1.9 प्रतिशत नीचे है। LAC पर चीन ने उठाया नया मुद्दा। भारत और चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा पर गलवान घाटी, हॉट स्प्रिंग्स और और पेंगोंग पर एक दूसरे के आमने सामने है। वहीं अब आधिकारिक सूत्रों की माने तो चीनी सेना ने उत्तर में स्थित एक दूसरे राजनीतिक क्षेत्र डेपसोंग प्लेस पर नियंत्रण रेखा को पार कर लिया है, जिसकी वजह से चीन द्वारा विवादित सीमा पर पश्चिमी में शिफ्ट करने का प्रयास के रूप में देखा जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो चीनी सेना को बड़ी संख्या में प्लेन्स के बॉटलनेक पर शिफ्ट कर दिया गया है और यही जगह है जहां पर साल 2013 में चीन ने टेंट लगाए थे। दोनों पक्षों के सैनिकों के बीच गतिरोध तब तीन हफ्ते तक चला था और अब राजनीतिक वार्ता के बाद यथास्थिति बहाल की गई थी। वहीं जानकारों की माने तो चीन की नजर अब दूसरे जगहों पर पड़ गई है, इसलिए लगातार ऐसी हरकत करने पर मजबूर हो गई है। Nepal की सरकार के खिलाफ पार्टी के लोगों ने ही उठाई आवाज। Nepal के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली के खिलाफ अब Nepal कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर से ही आवाज सुनाई दे रही है। हाल ही में Nepal कम्युनिस्ट पार्टी की स्टैंडिंग कमेटी की बैठक बुलाई गई थी। इस बैठक में Nepal कम्युनिस्ट पार्टी के दोनों प्रमुख प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली और पूर्व प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहाल के बीच बहसा बहसी का माहौल देखने को मिला। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार Nepal के सत्ताधारी पार्टी की स्टैंडिंग कमेटी में कुल 45 सदस्य हैं और, और अतीत में इस बैठक को दो बार टाली जा चुकी है। बीते दिन जब इस बैठक का आयोजन करवाया गया तो प्रधानमंत्री ओली को मनमाने ढंग से सरकार चलाने की बात कही गई, मगर ओली ने इन बातों से साफ तौर पर इनकार करते हुए कहा कि उनकी सरकार बढ़िया काम कर रही है और Nepal में समाजवाद लाने की कोशिश की जा रही है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच प्रवासियों को रोजगार देने में केंद्र सरकार कितनी सफल हो पाएगी? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।